आपके पास motorola edge 40 है या फिर एज 40 neo है तो उसके अंदर message notification की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, उसको करने के लिए आप मैसेंजर पे जाएंगे। यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये वाला आइकन, इस पर आपको चले जाना है। मैसेज सेटिंग दिखेगा, इस पर आपको टैप कर लेना तो है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नोटिफिकेशन, इस पर आपको जाना है। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। तो जैसे इस पर आप टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन दिए जाते हैं। अगर आपको कुछ भी रिंगटोन विंगटोन नहीं लगाना है तो डायरेक्टली आपको साइलेंट पर टैप कर देना होता है, तो ऑटोमेटिकली आपका साइलेंट हो जाता है। बाकी आपको टोन लगाना है तो आप डिफ़ॉल्ट पे करेंगे। बाकी आप आपको दिख जाता है पॉपअप स्क्रीन, इसको ऑन कर लीजिएगा, यानी कि जैसे ही आता है आपका स्क्रीन पे आ जाता है। अगर आप पबजी वबजी ज़्यादा दीवाने हैं तो इसको आप बंद कर लेंगे तो इस टाइम पे आपका कोई भी पॉपअप नहीं आएगा। बाकी यहाँ पे साउंड है तो यहाँ पे आप जो भी रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आपको दिख जाता है वाइब्रेशन, यानी कि अगर आपको अपने मैसेज पे वाइब्रेशन लगाना है तो उसको आप कर लेंगे। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लॉक स्क्रीन, अगर लॉक स्क्रीन वाली नोटिफिकेशन की अलग से वीडियो बना रखी है, कैसे हाइड करना है कैसे अनहाइड करना है तो यहाँ से कर लेंगे। बाकी यहाँ पे आपको दिख जाएगा शो नोटिफिकेशन डॉट, यानी कि कोई भी नोटिफिकेशन आता तो उसका डॉट शो करता रहता तो आपको दिख जाएगा, तो इसको भी आप ऑन कर लेंगे। बाकी over right do not disturb, तो इसको आप बंद करके रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहता है। तो कुछ इस तरह से आप अपने PHONE में कर लीजिएगा। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।